आज है 26 दिसंबर और लॉट आया है क्रेजी फोर टीवी टीवी की दुनिया की साथ छोटी बड़ी खबरे लेकर तो चली जंदिस से आपको आज की तासी अपटेट देते हैं टीवी का तरका पहली टॉप नियूज शिवांगी और कुशाल के शो बरसाते पर लगेगा ताला सोशल मीडिया पर मचा हरकाम दरसल सोशल मीडिया पर एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें दावा किया गया है कि बरसाते मौसम प्यार का जल्दी ओफियर होने वाला है क्योंकि उन्हें नौकरी और रहने के लिए घर मिल चुका है अनुएक रेस्टोरेंट में काम कर रही है लेकिन अब गयास लगाए जो रहे हैं कि जिस रेस्टोरेंट में अनुपमा काम कर रही है कुछ वक्त पहले ही तारक महता शो में जनिफर मिस्तरी के केदा को मोनाज में वावाला ने रिप्रेस किया है ऐसे में शो का हिस्सा बनते ही मोनाज लगातार इंटर्व्यू दे रही है लाइम लाइट में है वहीं अब एक इंटर्व्यू में मोनाज से दया बैन की वापसी पर सवाल पूछा गया पर मोनाज ने जवाब देते हुए कहा कि उन्हें सच में इस बात का आइडिया नहीं है कि शो में दया बैन कब आएंगी लेकिन वो उनके साथ काम करने के लिए काफी एकसाइटिन है तीवी का तर्का चौथी टॉप नियूज राजिन के इस शो को रिप्लेस करेगा स्टाप ब्लस का ये नया शो स्टाप ब्लस पर जल्दी आँख में चोली नाम का नया शो शुरू हने वाला है एश्वरिया शर्मा ने एक इंटर्व्यू दिया है जिसमें आक्ट्रस ने खुर कर ईशा मालविया को जवाब दिया एश्वरिया ने अपने एक्स पॉर्ट्रेंट के आरोपो पर अपना रियक्शन दिया है एश्वरिया शर्मा से जब पूछा गया कि अगर शोर में फिरस्ते हो जाते हैं तो कीसे टार्गेट करेंगी इस पर एश्वरिया ने सीधा ईशा मालिया का नाम लिया इसके लावा अपनी एक्स पर्समेंट के आरोपो को भी पब्लिसिटिस प्रंट करार दिया एक्टर की हाथ एक नया ब्रजेक्ट लगा है आवा है कि साल ro mediator की शरुआत में स्टार्व परस्त पर कई शोर का एलां होगा जिसमें से एक में शिजान दी दिखाई दे सकते हैं टीवी का तड़का साथ और आखरी टॉप नियूज मुनवर फारुकी ने मचाई घर में तोड़ फोर बिकवान 17 का नया प्रोमो सामने आया है जिसमें मुनवर फारुकी और मनारा चोप्रा के बीच भयान कर विवाद देखने को मिला है मनारा लगातार मुनवर फारुकी को ताने दे रही है और अब मुनवर के सब्र का बांध तूट जाएगा वो मनारा पर भड़कते हुए घर में तोड़ फोर मचा देंगे मनवर का गुसा देख घरवाले भी हैरान है